नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है सिर्फ कहने से नहीं करने से ही काम बनता है। एक किराने वाले के यहाँ बहुत सारे चूहे हो गए थे और वो सारे चूहे अनाज और खाने पीने की चीजों को खाते और गिराते भी थे। परेशान होकर किराने की दुकान के मालिक ने इसका समाधान के लिए एक बिल्ली को खरीद लिया। बिल्ली के आते ही चूहों की हालत खराब, क्योंकि बिल्ली चूहों को देखते ही चुपचाप पीछे से झपट्टा मार के उनको अपने कब्जे में कर लेती थी। चूहों का आजादी से आना जाना बंद हो चुका था और चूहों की संख्या लगातार कम होती गई। अपनी काम संख्या और आवाजाही को काम होता देख सारे चूहों ने एक मीटिंग बुलाई। सब अपनी राय देनी चालू की। उसी में से एक समझदार चूहे ने कहा, बिल्ली चुपचाप हमारे पीछे भाग के आती है और हमें पता नहीं चल पाता, इसलिए हमारी संख्या कम हो रही है। इसलिए हमारे लिए सबसे अच्छा उपाय यह है कि हम बिल्ली के गले में एक छोटी सी घंटी बांध देते हैं, जिससे बिल्ली के आने जाने की खबर हमें लगती रहेगी। सारे चूहे इस अनोखे सुझाव को सुनकर खुश हो गए कि हमारी दिक्कत का एक समाधान मिल चुका है। इस बीच एक बुढ़ा चूहा बोला, बिल्ली के गले में घंटी बंधेगा कौन? यह सुनते ही पूरे मीटिंग में सन्नाटा छा गया। इसलिए दोस्तों, हमारे जीवन में भी ऐसा है, सिर्फ कहने से नहीं करने से ही काम बनता है। अगर आपको कुछ करना है तो करके दिखाओ, बातें करने से कुछ नहीं होगा। दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही प्रेरणादायक कहानी हर रोज सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।